तो गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं Bhunna Keema, वो भी लीक की सब्जी के साथ। बहुत ही यूनिक डिश है और अगर इस तरीके से आप बनाएंगे बहुत ही नेक्स्ट लेवल और रस मिसा निजाम रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट गाइस, अपना फर्स्ट स्टेप ये है कि एक कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। आग को हम रखेंगे थोड़ा सा आहिस्ता। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और इसे थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। ले जी, इसी में हम 300 ग्राम अभी कीमा ऐड कर देंगे। और माशाल्लाह से कैसे सिजलिंग साउंड स्टार्ट हो चुका है, शरशर करता हुआ। मक्खन और जीरे की खुशबू में इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। ले जी गाइस, पांच मिनट हमने कीमे को भून लिया। अब बारी आती है इसमें एक मीडियम कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। हम डाल रहे हैं अभी छोटा छोटा प्याज। अभी प्याज और कीमे को हम थोड़ा सा पका लेंगे ताकि प्याज में थोड़ी सी नरमी आ जाए। अब बारी आती है कुछ मसाले ऐड करने की। सबसे पहले हम डालेंगे नमक अपने टेस्ट के मुताबिक। साथ में शामिल करेंगे एक टीस्पून हल्दी, half teaspoon red chilli powder, एक भरा हुआ चम्मच सूखे धनिए का और हाफ टी स्पून गरम मसाला। जैसे कि आपको पता है इसमें सब मसाले ऑलरेडी शामिल होते हैं। अब ये सब मसालों को इसमें मिक्स कर लेंगे और अच्छे से थोड़ा सा और भून लेंगे। साथ साथ थोड़ा सा पानी भी ऐड करते रहेंगे ताकि मसाला अपना नीचे ना चिपके। मसालों को हमने थोड़ा सा पका लिया। अब बारी आती है इसमें टमाटो पेस्ट ऐड करने की। अगर आपके पास नहीं है तो आप साबुत टमाटर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे ये होता है इसका थोड़ा सा मसाला बनेगा, ग्रेवी बनेगी, जो कि ये सालन को थोड़ा रस मिसा करते हैं। और इसी के साथ थोड़ा सा पानी हम ऐड कर देंगे। ले जी गाइस, पानी ऐड करने के बाद इसे ढक के अब थोड़ी देर पकने रख देंगे। और ये देखें माशाल्लाह से अपनी कढ़ाई जिसपे थर्मामीटर लगा है जो कि इसका टेम्परेचर बताता रहता है। तो गाइस पांच मिनट हमने इसे भून लिए। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम शामिल करेंगे मेरी फेवरेट चार से पांच हरी मिर्चें। थोड़ा सा मजीद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और एक बार फिर से हम इसका थोड़ा सा दम घोट देंगे। ये चेक करें गाइस, अब टेम्परेचर इसका 60 तक पहुंच चुका है। ले जी गाइस, माशाल्लाह से पांच मिनट का हमने इसे दम दिया है। बारी आती है अब इसमें लीक की सब्जी को ऐड करने की। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम थोड़ी देर कोई 10 मिनट के लिए पका लेंगे। और आप लोग ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। आज के हमारे स्पेशल गेस्ट हैं समीरा असलम यूएसए से, जाहिद खान लाहौर और नफीस अहमद जर्मनी से। पांच मिनट इसे भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। इससे ये होता है कि हमने बहुत ही प्रिसाइसली इसमें पानी भी ऐड करना होता है कि सब्जी बहुत ही ज्यादा नरम ना पड़ जाए। और एक बार फिर से हम इसे फाइनल दम पे लगा देंगे और आग को हमने कर दिया धीमा। ले जी, फाइनल दम अपना खुल चुका है माशाल्लाह से। क्या जबरदस्त किस्म की भाई खुशबू उठी है। ओहो, सिजलिंग, खूबसूरत किस्म की इसकी अभी लुक आ चुकी है। और फाइनल में मेरी फेवरेट आइटम की गार्निशिंग होगी खूबसूरत किस्म का फ्रेश फ्रेश हैरी धनिया थले लाथे। तो गाइस जैसा कि आपको पता है टाइम हुआ चाहता है, प्लेटें ले आओ और अपना जबरदस्त किस्म का लीक सब्जी के साथ ये भुना हुआ कीमा ले जाओ। हाँ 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 माशाल्लाह। ले जी गाइस, ट्राई करते हैं जी लीक की सब्जी और साथ में ये भुना हुआ कीमा।